हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि Yulu app कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हमें Play Store से Yulu app को डाउनलोड करना पड़ेगा। तो हम Play Store में जाएंगे, यहाँ सर्च ऑप्शन में Yulu सर्च करेंगे, Yulu Y U L U. अब हमें इसको इंस्टॉल करना होगा, लेकिन मेरे मोबाइल में ये पहले से ही इंस्टॉल है। तो इंस्टॉल करने में दो मिनट लगेगी, उससे ज़्यादा नहीं। फिर इंस्टॉल कर कर हम उसे ओपन करेंगे। ये हमारा Yulu app open हो रहा है। फिर आपको जिस नंबर पर Register करवाना है Yulu app में, वो नंबर यहाँ पर डायल करना है। मेरा नंबर है, ये मैंने अपना नंबर डायल कर दिया है यहाँ पर। अब नंबर डायल करने के बाद हमें कंटिन्यू करना है। तो यहाँ पर ओटीपी बता रहा है, तो हमने जो नंबर अभी डायल किया था उसी नंबर पर एक ओटीपी आएगा। मेरा ओटीपी आ गया है, फोर डिजिट का होगा, सेवन फाइव नाइन फोर। ये मेरा ओटीपी है, सबका अलग-अलग ओटीपी होता है। ये हमारा Yulu app start हो चुका है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा Yulu app start हो चुका है। तो सबसे पहले हमें Yulu app में अपनी प्रोफाइल बनानी होगी। तो उसके लिए हमें यहाँ जो मेनू ऑप्शन है वहाँ पर जाना होगा। ये रहा मेनू ऑप्शन, यहाँ पर हमें क्लिक करना है और यहाँ पर ऐड नेम में अपनी प्रोफाइल बनानी है। तो उसके लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपका जो नाम है वो हमें यहाँ पर लिखना है, जैसे मेरा नाम, और यहाँ पर ईमेल आईडी आपकी जो भी है, और यहाँ पर पासवर्ड उसका। तो मेरा नाम है, मैं अपना यहाँ पर नाम ऐड कर दूँ। आप देख सकते हैं मैंने अपना यहाँ नाम ऐड कर दिया है। उसके बाद हमें यहाँ पर अपनी आईडी डालनी है। आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपनी आईडी डाल दी है। और उसके बाद हमें यहाँ पर अपना पासवर्ड सेट करना है। जो आईडी का पासवर्ड है वही पासवर्ड यहाँ पर। अब आप देख सकते हैं कि मैंने अपना पासवर्ड डाल दिया है।
अब इसको अपडेट पर क्लिक करना है। ये हो अपडेट। अभी हमारी प्रोफाइल बन गई। अब आप अगर पिक्चर रखना चाहते हो अपनी प्रोफाइल पर तो आप पिक्चर भी रख सकते हैं। अब यहाँ से हम बाहर निकलेंगे। उसके बाद मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा आपके आपको Yulu कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको यहाँ Unlock बटन जो है ब्लू कलर में, उस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर Pay Now ऑप्शन पर क्लिक करना है जो ब्लू कलर का है, इस पर हमने क्लिक किया। उसके बाद हमें अमाउंट क्लिक अमाउंट चूज़ करनी है, कितने अमाउंट की हमें, कितने रुपीस की हमें चलानी है। तो उसके लिए जैसे मुझे हंड्रेड रुपीज़, आप टेन रुपीज़ भी ले सकते हैं, थर्टी रुपीज़, फाइव रुपीज़, जितने भी। जैसे मैंने हंड्रेड रुपीज़ लिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर थ्री हंड्रेड दिखा रहे हैं, बल्कि हंड्रेड दिखाना चाहिए। यहाँ पर थ्री हंड्रेड इसलिए दिखा रहे हैं क्योंकि अगर हमें Yulu यूज़ करनी है तो उसके लिए हमें डिपॉजिट देना ज़रूरी है। तो डिपॉजिट है टू हंड्रेड। हर सिटी में अलग-अलग डिपॉजिट है, मगर मैं उसके बाद हमें Pay Now करना है। फिर जैसे हमें जिससे भी हम अमाउंट पे करना चाहे कर सकते हैं, Google Pay, Paytm, debit card, net, किसी से भी हम अमाउंट पे कर सकते हैं। फिर उसमें जो भी नंबर वगैरह हम डालकर अमाउंट पे कर सकते हैं। उसके बाद हम Yulu Bike यूज़ कर सकते हैं।